मा, मेरा नाम यश्वारद्वार्य है, मैं कक्षा तीन से प्छात्र हूँ, मेरा दोहा है बड़ा हुआ तो क्या हुआ, बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंच्छी को छाया नहीं, फल लगे अतिदूर, धन्यवाद सूपरबाद, मेरा नाम उतकष करने रवाल है, मैं कक्षा तीन का चात्र हूँ, आज मैं आपके साथे दोहे प्रस्तूत करने जा रहा हूँ मा ममता की मूर्थी, मा करूना की खाथ मा ममता की मूर्थी, मा करूना की खाथ मा इवाद तूके ये, एक मा तर बाज बाज दोहाँ एक मात सबा देवा नईप पिता समु देवता देवी मात तु समा नईप पिता समु देवता तेवी मात सु समा बच्चों को देते सघा बले बुरे का ग्यान रिशा दब बले बुरे का ग्यान दुन्यवाद तु सुब्रबाद मेरा नई पिता सघ्चा अग्यान दुन्यवाद आज मैं आज़नी के सामा सांच कभी दादीर के परशित दो होगा रुस वर बात देवाद करें जा रहा काल करें सो आज कर आज करें सो आज पलों में बढ़ने पूर जाएं कि बहुती करें गाद इसमें चंद भी दाद्जी करते हैं कि हमें करता काम आज करना जाएं और आज करता काम आज करते नहीं पूरना जाएं ऐसी वानी बोले मन का आपाँ खोएं और उनको सीतर करें आप मुसीतर हो कबेर्दा आप मुसीतर हो इसमें सम्स कभी दाद्जी कहते हैं कि हमें ऐसी मीठी वानी बोलनी चाहिए इसले दूस्तों को भी अच्छा है दे हमारे मन को भी तीन जाएं नमस्कार कोई जो दिल खोजा आप ना मुझसे बुरा ना कोई जो दिल खोजा आप ना मुझसे बुरा ना कोई अथाच जब मैं इस संसार में बुराई भूनने चला तो मुझे कोई बुरा न मिला जब मैंने अपने मन में ज्ञाप कर दीखा तो पाया कि मुझसे बुरा कोई नहीं है धन्यवाद नमस्कार आप सभी को हिंदी दीवस की बहुत बहुत शुपकामना है मेरा नाम अंग्विशा है मैं कप्चा तीन जैबवार की चात्रा हूँ आज मैं आप सभी को कुछ दो ही सुनाने जा रही हैं गुरू गोविंदों खड़े काके लागु पाये गुरू गोविंदों खड़े काके लागु पाये बलिहारी गुरु आपने गोविंदियों बताए कभी राख गोविंदियों बताए जाती ना पूछो सादू की पूछ लीजिये ग्यान मोल करू तलवार का पड़ी रहन दो म्यान ओ बंदू पड़ी रहन दो म्यान रहीमन धागा प्रेम का मतोडो चटकाई तूटे से फिर ना जुडे जुडे गाट पड़ जाए रहीमा जुडे गाट पड़ जाए धन्यवाद सुप्रभार मेरा मामा अन्वी दोय है मैं कख्षातीन की शाष्चा हूँ मैं आप लोगों के सामने आज दो दोहे प्रसुर करना चाती हूँ पहला दोहा रहीमन धागा प्रेम का मतोडो चटकाई तूटे पर फिर नाजरी जोए गाट पर जाए इसमें रहीम जी कहते है जो प्रेम का डागा होता है वो बहुत हल्का होता है पता ने वो कब तूट जाए और वो तूट भी जाता है तो फिर अगर जोट जाता है तो फिर उस पे गाट लग जाती है दूसरा दोवा कल करेश्टो आज कर आज करेश्टो अब पल में पल्ले होएगी बघरी करेगा कब इसमें कभी जी कहते हैं कि जो हम कल करने के सोचते हैं वो हमें आज ही कर लेना चाहिए और जो हम आज करने के सोचते हैं वो में अभी ही कर लेना चाहिए क्योंकि पता नहीं कब जीवन में पल्ले आ जाएगी और जीवन का अंध हुजाएगा थांक्यू नमस्ति मेरा नाम रिदीमा जैसे मैं तक्षत तीन मिराज की छात्रा हूँ हिंदी दिवस के आप सभी को बहुत बहुत शुक्त कामना है और हिंदी दिवस के उपर ही मैं आपको दो दोहे सनाने चाह रही हूँ बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़े ख़जूर पंची को चाया नहीं फल लागे अतिदूर कभीरा फल लागे अतिदूर ऐसी वाणी बोलिये मन को आपा खोए और अनको शीतल करे आपको शीतल खोए कभीरा को शीतल होए धन्यवाद नमस्कार मेरा नाम विश्चित कपता है मैं कक्षा थवर्णों पढ़ता हूँ आज मैं आपके सामने लोगी किदर तो वे पस्तुत में जाने हूँ माती कहे कुमार से तो क्यो रोंदे मोहे एक दिन एसा आएगा मैं रोंदू तो है कभीरा मैं रोंदू तो है जाती ना पूछो सादू की पूछली जीए ग्यान जाती ना पूछो सादू की पूछली जीए ग्यान मूल करो तलवार का पड़ी रहने दो म्यान का भीरा पड़ी रहने दो म्यान लगनेवाद अस्ते मेरा नामा रुही खंडेलवाग है आण में आपको सुनाने जा रही हूँ दो है ऐसी वानी बोलिये मन का आपा खोए और निकोशी तल करे आप हुशी तले हो कभी जाया आप उसी चले हो बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजू बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजू पर निकोशी को जाया नहीं फल लागे यती दूर कभी जा फल लागे यती दूर दुने बाट आप कभी को इंदी विवस की हारदी शुप करना है हिंदी विवस हर साथ 14 सितंबर को मनाया जाता है मैं आवरेजन कख्षतीन के छात्रा हूँ तो आज मात के सामने हिंदी विवस पर कभी दास जी के दोह पस्तक करने जा रही हूँ मेरा पहला दोबा है एसी वारी बोले बने का आपा खुए कभी दास जी करते हैं हमें ऐसी वारी बन को अच्छी लगे ऐसी वारी बने को अच्छी लगती ही है और स्वेंड का मन भी खुशी से खुश हो जाए ये दूशा दवाए धीरे धीरे एयरे माना धीरे सब कुछ होई माली सीचे सो गड़ा पितवाए पले होई कभी दा specificаров कभी दाई ची कहते हैं मान में धीर शपना चाहिए धीर सब कुछ होता है अगर कोई माली पेड़ को सो गड़ा सीचने लगा तब भी रितू आने पर ही पल आपने लेंगे धर्देवाद आपका दिन शुब्र है ऐसी माली हो लिए मन का आप आपोए ओमन को शीतल करे आपो शीतल होए काल करें सो आज करें सो अब पल मैं प्रयले होगी भावरी करोगे कभी थैंक्यू प्रभाद मैं अरिम्टेन कक्षा तीन जेगवार का एक छात्र हूँ आज चबी को मैं हिंदी दिवस की शुब कामनाई देता हूँ आज मैं दो दोए गाऊंगा जिसका शुषक है ऐसी वानी बड़ा हुआ तो क्या हुआ बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़क जूर पंची को चाया नहीं खल लागे अति दूर कभीरा खल लागे अति दूर एसी वानी बोलिये मन का आपा हुआ और अनको शीतल करे आप हुशीतल होए कभीरा आप हुशीतल होए धन्यवाद सुप्रभाद में लक्षादव कक्षातीन का चात्रे आज मांक्षवी को कभी ताजी की दोचनाने जा रहा हुआ बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़क जूर पंची को चाया नहीं पर्लागे अतिदू कभीरा पर्लागे अतिदू साइतना जी जिये जामे कुटूम सजा समाए मैं भी भूका नार रहीं साधना पूका जाए कभीरा साधना पूका जाए धन्यवाद सूप्रभात मेरा नाम भूवी जन है मैं कक्षतीन में पढ़ने वाई चातर हूँ आज मैं आपको दो दोई सुनाने जा रही हूँ बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़क जूर पंथी को चाया नहीं फला गया तिदूर सैकेंड साई इतना दीजिये जामे को तुम समाए मैं भी भूका ने रहूं साधू ने भूका जाए धन्यवाद मेरा नाम सिन्मा गुपता है मैं काक्षातीन मिराज का छातिम हूँ और मैं हिंदी दिवास के क्रम में कुछ दोई प्रस्तुर करने जा रहा हूँ ऐसी बानी बोलिये मन का आपा कोई और अनकोशी तल करे आप मुशी तल होई और रही मन पानी राखिये बिन पानी सब सूँ पानी गए न उबरे मोती मानस चूँ धन्यवाद पानी पीचर्स मेरा नाम अच्छे बुटा है मैं क्लास थी छात्र से पढ़ता हूँ आज मैं आपको तीन दोहे दोहे समाने जा रहा हूँ बड़ा बाया तो क्या हुआ जैसे पेड खजूरा पंची को छाया नहीं फल लागे अतिदू कभीरा फल लागे अतिदू प्रहीमन दागा फ्रेम का मत तोड़ो छिटकाए तूटे से फिर ना जुडे जुडे गार्थ पड़ जाए कभीरा जुडे गार्थ पड़ जाए गुरू गोविन दियो खड़े काके लागू पाउं बलियारी गुरू आपने गुरू गोविन दियो दिखा थैंक यू सुप्रभाद मैठनक्स्यानी काक्षा तीन से आज आप सभी को कुछ दोहे सुनाने चार नहीं हूं हिंदी दिवस पर गुरू भ्रम्मा गुरू विष्णु गुरू देवो महेश्वरा गुरू शाक्षा पार भ्रम्मा तस्तु महेश्वरी गुरुवे नमहा साई इतना दीजिये जामे कुरू तुम सम्हाए मैं भी भूकाना रहूं सागु नमु का जाए कभी रा सागु नमु का जाए ऐसी वानी बोलिये मन का आप आखुए एसी वानी बोलिये मन का आप आखुए और अनको शीतल करे आप होशीतल होए कभी रा आप होशीतल होए पड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजू पंधी को छाया नहीं लाके भलत तुम कभी रा लाके भलत तुम खन्यवाद प्रभात मेरा नाम पाथी शर्मा है मैं कक्षादो की छात्रा हूँ आज मैं आपको एक दोह सुनाने जा रही हूँ बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर पंची को छाया नहीं फल ला गया तिदूर इसका अर्थ है कभी अरदास जी कहते हैं कि जूर का पेड़ बेशक बहुत बड़ा होता है लेकिन ना तो वो किसी को छाया देता है और फल भी बहुत दूर उचाई पर लगता है इसी तरह अगर आप किसी का लाब नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसा बड़ा होने का कोई फायदा नहीं धन्यवाद सुप्रभात मेरा नम काप्यक मिलबान है मैं कख्षा पीनती चात्रा हूं आज मैं आपके सामने कुछ दोहे सुनाने जा रही हूं आल करे सो आज कर। आज करे सो अब, आल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल मैं पर लेखो एकी, जोरी करेगा कभ, कभी राद, जोरी करेगा कभ, पान पूझे हरी मिले तो, मैं पूझू पाहार, पान पूझे हरी मिले तो, मैं पूझू बाहार, तात ये चाक्ती बली, ये सिखाए संसार कभीरा, ये सिखाए संसार धन्यावाद, आज़नियाद लापागर, ये महां मेरे पिये साथ ये, मेरा नाम रैनिश का ब्रवाद है, मैं कच्छतीन मराश की चांग रहूं, मैं आपके सामने कच्छ दोवे प्रसब करने जा रहे हूं, जो इस प्रवाद है, रूखा सूखा खाई के धन्डा पानी पी, देखी पराई चूपडी मतल जावे जी, ऐसी माणी बोलिये, मन का आपा कोई, और निको सीतल करे, आपा हूं सीतल होई, हिन्यवाद